थारनगरी में रविवार शाम और सौमवार सुबह हुई हलकी बारिश ने ही नगर परिशत की पोल खोल कर रख दी है। मानसून सिर्पर है और मुश्राधार बारिश कभी भी बार्मिर में दस्तक दे सकती है। की जरूरत के साथ हादसो को नियोता दे रहे हैं। नगर परिशत की और से इन मैन हॉल को बंद करने की जगे अस्ताई तोर पर कहीं सिमेंट के स्लेब डाल दिये गए हैं। तो कहीं पुराने ट्रांस्परमर तो कहीं पत्थर की पट्टिया रखकर काम चलाय जा रहा है। जो सहर की विकासकारयों की सीधे तोर पर पोल खोल रहे हैं। बारमे शहर में जिला कलेक्टर आवास से निकल रहे मुख्य मार्ग पर राय कुलन रोड, सार्जनिक, निर्मान विभाग, श्रामगर के ठीक आगे, गांधी चोप के पास, रेलो एस्टसिन के सामने, तेलक बसे स्टेंड के पास, मात्मा गांधी, सिन्डिय सेकनरी स्कूल के पास कन्या माविजाले के आगे की सड़क पर लंबे समय से मैन हॉल के धकन तूटे हुए हैं कुछ जगर पर हाथसे के खत्रे को देखती हुए सिमेंट की स्लैब रखी गई है इसी तरह जिला कलेक्टर आवास के पास शीवरेज के मैन हॉल का धकन लंबे समय से तूटा हु है कि शहर की सरकार को इन हाथसों के ठेकानों से कोई सरुकार नजर नहीं आता कि नंग से सफाई की गई ना नालियों की सफाई की गई सफाई वह श्टा बिलकुल चरमरा गई है और रोडों की स्थिती खराब है इसा कि सुविधाों के नाम पे जीरो है बाढड में स्थितिया गंवीर बनी हुए और इसे कई आज से हो सकते हैं इसे नगर पड़िसत को जो पांग्रिस का बोर्ड है वो मदमस्त हो के चल रहा है किसी की कोई जिंता नहीं कर रहा है आम जंता का कोई कारे नहीं हो रहा है सहर में खुले पड़े इन मैन होल से कई मरतबा हाथसी हुए हैं लेकिन नगर परीशत परसासन को कोई शरुकार नहीं है अब जब मानसून कभी भी उमर घुमर कर सेकडो की संख्या में पानी का सेलाब ला सकता है ऐसे में उस वक्त खुले मैन होल कितने घा तक साबित हो सकते हैं इस बात का अंदाजा लगाए जा सकता है लेकिन जब जिम्मेदार ही आँखे मूंदे हो तो शिक्वा और सिकायत किस करें